नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel the knowledge plaza में। उम्मीद करता हूं आप लोग स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो जैसा कि आप लोग थंबनेल पे देख पा रहे हैं, तैयारी वाले छात्रों के लिए महत्वपूर्ण सूचना। तो इस वीडियो में हम आपको एक महत्वपूर्ण सूचना देंगे। आप लोग बार बार कमेंट करके पूछते हैं, सर UPCATET का बैच कब से चलेगा? तो उसके बारे में भी इसी वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। तो जो लोग चैनल पे पहली बार आए हुए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय से पहुंच सकें। चलिए तो टाइम बिना वेस्ट किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं और क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि आपके और भी दोस्त क्लास में आ सकें। सबसे पहले आप लोग ये देख लीजिए, जब तक आपका UPCATET का बैच नहीं चलता है, UPCATET का बैच आपका जल्द ही शुरू होने वाला है, लेकिन जब तक आपका UPCATET का बैच शुरू नहीं होता है तब तक आप लोग क्या करेंगे, तब तक आप लोग इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे, चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे, उसमें हर सब्जेक्ट की अलग-अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, हर सब्जेक्ट की अलग-अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। उस वीडियो को देखेंगे, हर एक सब्जेक्ट की अलग-अलग, पहले एक वीडियो को देखेंगे, एक वीडियो को देखेंगे, उसको देख के समझ के और उससे नोट्स बनाएंगे, उससे नोट्स बनाएंगे और फिर उसको तैयार करेंगे। और इसी चैनल पे आपके जो टेस्ट पेपर हैं वो भी आपके इसी चैनल पे हुआ करेंगे संडे को, वो सब आपको जानकारी दे दी जाएगी कब हुआ करेगा। संडे को आपके ये टेस्ट भी हुआ करेंगे। अब देख लीजिए आपका बैच कब से अनाउंस हो रहा है। तो ये देखिए आपका ये थंबनेल है, UPCATET exam 2022 new batch announcement. कब अनाउंसमेंट होगा? 4 दिसंबर शाम 5 बजे। 4 दिसंबर शाम 5 बजे आपका बैच अनाउंस किया जाएगा। आपका बैच 4 दिसंबर को 5 बजे अनाउंस करेंगे। तो सभी लोग लाइव क्लास में आएंगे, इसमें आपको बताया जाएगा आपका बैच कहाँ चलेगा और कैसे चलेगा। ये जो टाइम, बैच का टाइम डिसाइड किया गया है, ये बहुत ही सोच समझ के डिसाइड किया गया है, तो आप लोग परेशान नहीं होंगे। 4 दिसंबर को शाम 5 बजे सभी लोग क्लास में आएंगे। इसका लिंक आपको पहले से ही दे दिया जाएगा, 2-3 दिन पहले से आपको इसका लिंक मिल जाएगा।
तो जब तक आपका ये बैच नहीं चलता है तब तक आप लोग वीडियो देखिए। और अब आप लोग बार बार कमेंट करके नहीं पूछेंगे कि सर आप जो UPCATET का बैच है वो कब से शुरू होगा। तो आपका जो UPCATET का बैच है वो चार दिसंबर को अनाउंस किया जाएगा, उसमें आपको सारी जानकारी दे दी जाएगी, क्लासें कहाँ पे चलेंगी और कैसे चलेंगी। तो चलिए, तो अब मिलते हैं आपको चार दिसंबर को। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।